नमस्कार आप देख रहे हैं, SBR News 1 और मैं हूँ आपके साथ अनुकमा खोबरे और बढ़ते हैं खास खबरों की और उत्रोयला के कमलापुरी आश्रम में आज अखिल भारती कमलापुरी वैश्ष समाज की प्रांती बैठथक का आयूजन किया गया जिसमें पुरे प्रदेश से आये पदाधिकारियों ने हिस्सा लिया और समाज के हित में विभिन बिंदु ओपर भी चर्चा की गई जिसमें सर्वसमत्ती से पुराने भवन को धर्मशाला बनाने की बात रखी गई बता दे की कमलापुरी वैश समाज उत्रोला नगर में बहु संख्यक समाज के रूप में जाना जाता है इस कारक्रम में प्रदेश अध्यक्ष राकिश गुपता, उपाध्यक्ष देवानन्द गुपता, नगर अध्यक्ष अमर्चंद गुपता और अनुक चंद गुपता सहीत सेकडो कमलापूरी स्वजाती बंधू मौजूद रहे हातरस के बस्तोई में एक पत्नी ने अपनी प्रेमी के प्रेमी से पती की हत्या करवाई, बता दे कुछ दिन पहले पुलिस को सरसो के खेत में एक युवक का शाओ मिला था, पुलिस ने शाओ को पोस्ट पाटम के लिए भेजा और जाच परताल में जुट गई, जिसके बाद पता चला कि युवक का नाम छोटे लाल गाउं कनकपूर करहवासी है, जानकारी के अनुसार युवक वही एक खेत में रखवाली करता था, आज पुलिस अदिक्षक ने युवक की हत्या का खुलासा करते हुए बताया कि मृतिक की पत्नी सुधा के हत्या रोपी संबंधों के बारे में पता चला, तो पत्नी ने अपने प्रेमी अर्विंद से अपने पती को रास्ते से हटाने के लिए कहा, तब हत्यारे ने अपने साथी के साथ मिलकर मृतिक की गमछे से गला घोट कर हत्या कर दी, बहरहाल पुलिस ने मृतिक की पत्नी सुधा उसके प थाना हसायन छेतर में एक व्यक्ति की डेट बॉडी मिली थी जिसका पोस्ट मॉटम कराये गये था पुरिस द्वारा और हत्या की वज़े गला दबाकर हत्या करना प्रकाश में आये था इसके संबन्द में जो मृतक है उनके परिजनों द्वारा थाना हसायन पर शक्क्या साफी अथक प्रयास किये गए और इसी घटना का इनके द्वारा अनावरन किया गया है और इस हत्या की घटना में शामिल को तीन अभ्यूक्तों को पुलिस द्वारा गिरफतार किया गया है ये तीन अभ्यूक्त जो है अरविंद दलवीर और श्रीमती सुधा जो की मृतक क हात्रस पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। चापा मारा। पुलिस ने सभी अभी युक्तो का चालान काटकर न्याले में पेश किया है। चापा में अज़ दो महिलाओं के साथ दर्दनाग घटना को अंजाम दिया गया। एक तरफ पहला मामला खरगूपूरा थाना शेत्र का है जहां पिडिता की मताबिक उसके पती ने रिष्टिदार के साथ मिलकर उसके साथ दुशकर्म करने का प्रयास किया। विरोध करने पर पत्नी को मारा पीटा और लोहे की गर्म रोट से पत्नी के शरीर को कई जगह दाग दिया। हेवानियत के से गंभीर रूप से खायल हुई पत्नी ने इलाज के लिए जीला अस्पताल में भरती कराया गया। पुलिस ने पीडीता की शिकायत पर आरूपी पती और रिष्टिदार के खिलाब दुशकर्म, मारपीट और जानलेवा हमला करने को लेकर दोनों आरूपियों को गिरफतार किया है। तो वहीं दूसरा मामला गोंडा शहर के जाजरी ब्लॉक के पास का है, जहां घर के अंदर ही एक महिला की दिन धाड़े गला रेत कर हत्या कर दी गई। उसके बाद हत्यारे ने महिला का सीर धर से कार दिया। सुचना पाकर मौके पर पहुची पुलिस ने प्रात्मिक जाच और शक के आधार पर घर की सदस्यों को हिरासत में लिया है। मौके पर पहुचकर स्पी गोंडा और एडिशनल स्पी ने वार्दात वाली जगह का निरिक्षन किया। पुलिस ने शाओ को पोस्ट पाडम के लिए भेज दिया है। बहराल आज शेहर में हुई दो बड़ी घटनाओं ने पुलिस की कारी शैली पर सवाल खड़ी कर दिये हैं। हमको सब लोग पलान करने के लिए मादमें के लिए हर घर ही हर वक्त नाइट और दिल में सोचते थे। लेकिन हमारे पीता जी कहें कि साधे कर दिया हूँ तो वह ही अपना घर है। मैं पीता जी के कहने से ही चले गई ससुराई। उन्होंने हमें स्वापित कराने के बहाना लगार आए के लाखिलाने। फिलाल के लिए इतना ही, खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए, SBR News 1. नमस्कार.